नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Welcome back to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों। अगर आप पूर्वी चंपारण यानी कि मोतिहारी में फॉर्म डाले हैं तो आपके लिए अच्छी खबर होने जा रही है। अगर नहीं डाले हैं तो वीडियो नहीं देखिएगा, क्योंकि तीसरे राउंड की काउंसलिंग को लोग लेकर पत्र जारी किया गया है शिक्षा विभाग की तरफ से। तीन पेज का पीडीएफ है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, तो आपके लिए फ़ायदा होगा अगर आप यहाँ काउंसलिंग कराने के लिए सोच रहे हैं तो। तो यहाँ पे क्या नियम रेगुलेशन है ये जान लीजिए काउंसलिंग कराने से पहले। ये भी बताते हैं कि जिन जिलों का नहीं है उन जिलों को भी हम दिखाएंगे, क्योंकि धीरे धीरे हर एक जिला के शिक्षा विभाग को ये पत्र जारी करना है, एक गाइडलाइन जारी करना है और अपने नियोजन इकाई को बताना है कि इस तरह से आपको तीसरे चरण का काउंसलिंग लेना है और इसी के आधार पर उनको काउंसलिंग करवाना है। और ये भी डिटेल निकालेंगे कि जैसे मान लें कि पूर्वी चंपारण मोतिहारी में कौन से पंचायत नियोजन इकाई में काउंसलिंग होगा। देख लेते हैं कि शायद ये लेटर में वो नाम दिया है या नहीं दिया है, क्योंकि तीन पेज का पीडीएफ है तो जानना बहुत ज़रूरी है। तो देख सकते हैं प्रेषक दिया हुआ है जिला कार्यक्रम पदाधिकारी स्थापना पूर्वी चंपारण मोतिहारी, सेवा में संबंधित कार्यपालक पदाधिकारी, नगर निगम, नगर परिषद, नगर पंचायत, संबंधित प्रखंड विकास पदाधिकारी, संबंधित पंचायत सचिव, ग्राम पंचायत नियोजन इकाई पूर्वी चंपारण मोतिहारी, दिनांक चौबीस बारह दो हज़ार इक्कीस यानी कि आज के डेट में और अभी अभी जस्ट जारी किया गया है। विषय है प्रारंभिक शिक्षक नियोजन दो हज़ार उन्नीस बीस के अंतर्गत शिक्षक नियोजन हेतु निर्धारित तृतीय चक्र के काउंसलिंग के संबंध में, यानी कि तीसरे चरण की जो काउंसलिंग होने वाला है उससे रिलेटेड क्या बातें इसमें किया गया है उसका जिक्र यहाँ पे किया गया है। तो चलिए देख लेते हैं। कहा जा रहा है महाशय, उपयुक्त उपयुक्त विषय को अंकित करना है कि अपर मुख्य सचिव शिक्षा विभाग विभाग बिहार पटना के पत्रांक इतना इतना दिनांक 20/12/2021 के द्वारा प्रारंभिक शिक्षक नियोजन 2019-20 के अंतर्गत तृतीय चक्र यानी कि तृतीय चक्र अंतर्गत शिक्षक नियोजन हेतु काउंसलिंग की तिथि निर्धारित की गई है, यानी कि छाया प्रति संलग्न उक्त निर्देश के आलोक में निर्धारित तिथियों को काउंसलिंग संपन्न कराया जाना है, <coughs> जिसके लिए पूर्वी चंपारण जिले के प्रथम और तृतीय चक्र के उपरांत कुछ नियोजन इकाई द्वारा काउंसलिंग अवशेष रह गई है, वैसे नियोजन इकाइयों जिनका काउंसलिंग निर्धारित तिथि को संबंधित किया जाना है की सूची इस पत्र के साथ संलग्न करते हुए निम्न बिंदु पर कार्रवाई करने हेतु आपको निर्देशित किया जाता है। अब क्या क्या निर्देश दिया गया है ये आप जान लीजिए। पहला है, संबंधित नियोजन इकाई अंतिम मेधा सूची को एनआईसी पर अपलोड कर दिनांक आठ एक दो हज़ार बाईस तक अनुमोदित निगित दो प्रति में, यानी कि दो तरह का दो फोल्डर में दो प्रति में फोल्डर तैयार कर हदो हस्ताक्षरी को निश्चित रूप से उपलब्ध कराना सुनिश्चित करेंगे। यानी कि सिग्नेचर के साथ दो फाइल आपको बनाना है मेधा सूची को। यदि निर्धारित तिथि तक किसी नियोजन इकाई के द्वारा जिले के एनआईसी पर अंतिम मेधा सूची अपलोड नहीं कराई जाती है तो संबंधित नियोजन इकाई यानी कि निर्धारित काउंसलिंग में भाग लेने की अनुमति नहीं होगी। साफ कहा जा रहा है कि अगर निर्धारित तिथि तक किसी नियोजन इकाई द्वारा जिले के एनआईसी पर अंतिम मेधा सूची अपलोड नहीं कराई जाती है तो संबंधित नियोजन इकाई निर्धारित काउंसलिंग में भाग लेने की अनुमति नहीं होगी। अगर जिनका मेधा सूची जारी नहीं होगा उन नियोजन इकाई का काउंसलिंग नहीं होगा और इसमें खतरा उन अभ्यर्थियों को होगा जो परेशान है। इसलिए आप उस नियोजन इकाई पे दबाव बनाइए कि अपना मेधा सूची जारी करें, जिसकी जवाबदेही संबंधित पथ नियोजन इकाई की होगी। दूसरा पॉइंट क्या कहा जा रहा है वो देख लेते हैं। दूसरा पॉइंट कहा जा रहा है कि संबंधित नियोजन इकाई जिला पदाधिकारी पूर्वी चंपारण के ज्ञापन चौदह पैंसठ दिनांक दो नौ दो हज़ार इक्कीस के आलोक में संबंधित अभ्यर्थियों का शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्णता अर्थात Ctet या बीटीईटी उत्तीर्णता की जांच उपलब्ध कराए गए लिंक से अवश्य कर लेंगे छायाप्रति संलग्न के साथ। देखिए इसमें एक चीज़ और जोड़ा गया है कि इसमें कहा जा रहा है कि संबंधित नियोजन इकाई जिला अधिकारी जिला पदाधिकारी पूर्वी चंपारण के ज्ञापक इतना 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 के आलोक में संबंधित अभ्यर्थियों को शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्णता अर्थात Ctet या बीटी जो पास अप किए हैं उसकी उपलब्ध जांच लिंक के द्वारा करा लेंगे साथ में छायाप्रति के। अतएव आप सभी को निर्देशित किया जाता है कि शिक्षक नियोजन हेतु काउंसलिंग नियोजन हेतु निर्धारित काउंसलिंग की तिथि के पूर्व उक्त प्रक्रिया पूर्ण कराना सुनिश्चित करेंगे। यानी कि ये सारा काम नियोजन इकाई का है और काउंसलिंग होने से पहले ही आपको पूरा कर लेना है। विलंब की स्थिति में किसी प्रकार की विपरीत परिस्थिति की सारी जवाबदेही आपकी होगी। अनुसंलग्न यथोक्त जिला कार्यक्रम पदाधिकारी स्थापना पूर्वी चंपारण मोतिहारी, ये जिक्र किया गया है। और एक पेज और इसमें बीच वाला पेज बाद में दिखाएंगे, पहले ये पेज देख लेते हैं इसमें और क्या इंक्रीज किया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं दूसरा था, तीसरा पॉइंट यहाँ पे देख लेते हैं। तीसरा पॉइंट, तीसरा नहीं दिया हुआ है, दो ही तक ये पत्र निकाला गया। उसके बाद जो शेड्यूल है यहाँ पे आप देख सकते हैं, शेड्यूल इस तरह से है। एक बार शेड्यूल आप नज़र डाल लीजिए। क्रम संख्या, नियोजन इकाई का नाम, काउंसलिंग की तिथि, काउंसलिंग के लिए निर्धारित स्थल। नगर निकाय सत्रह एक दो हज़ार बाईस को जिला मुख्यालय सामाजिक विज्ञान विषय में वर्ग सिक्स टू एट के लिए है। वहीं अठारह एक दो हज़ार बाईस को जो काउंसलिंग होगा जिला मुख्यालय गणित विज्ञान एवं भाषा विषय से वर्ग सिक्स टू एट के लिए होगा। ये आप देख सकते हैं नगर निकाय की बात कर रहे हैं। अगर वहीं वन टू फाइव की बात कर ले नगर निकाय की तो उन्नीस एक दो हज़ार बाईस को जिला मुख्यालय वर्ग वन टू फाइव के लिए काउंसलिंग कराया जाएगा। दूसरा है प्रखंड नियोजन इकाई। अभी हमने आपको नगर इकाई की नगर निकाय के बताया, अब आप आ जाइए प्रखंड नियोजन इकाई के, जो कि बाईस एक दो हज़ार बाईस को होगा। जिला मुख्यालय सामाजिक विज्ञान विषय में वर्ग सिक्स टू एट के लिए। चौबीस एक दो हज़ार बाईस को जो होगा जिला मुख्यालय गणित विज्ञान एवं भाषा विषय में वर्ग सिक्स टू एट के लिए। अगर वहीं बात कर लें तो पच्चीस एक दो हज़ार बाईस को जो होगा वो जिला जिला मुख्यालय में ही होगा, वर्ग वन टू फाइव के लिए होगा। जो वन टू फाइव आप भरे हैं उनका काउंसलिंग पच्चीस एक को प्रखंड नियोजन इकाई में कराया जाएगा। अगर आप पंचायत की बात कर लेते हैं तो पंचायत नियोजन इकाई का जो शेड्यूल है वो अट्ठाईस एक दो हज़ार बाईस को प्रखंड मुख्यालय वर्ग वन टू फाइव के लिए होगा। बाकी सब जिला में ही होगा, लेकिन पंचायत का आपका ब्लॉक यानी कि जो प्रखंड होता है उसमें आपका कराया जाएगा। और इसमें कुछ बातें यहाँ पे जो लेटर में जारी किया गया था वो यहाँ पे इंक्लूड किया गया है। यहाँ पे ये भी पढ़ के आपको बताते हैं। चौथा पॉइंट है कि तृतीय चक्र के अंतर्गत जिन नियोजन इकाई में काउंसलिंग की प्रक्रिया की जानी है उन नियोजन इकाई में अंतिम मेधा सूची का प्रकाशन संबंधित जिले के एनआईसी के पोर्टल पर काउंसलिंग की तिथि से एक सप्ताह पूर्व अपलोड किया जाना अनिवार्य होगा। सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी यह सुनिश्चित कराएंगे कि संबंधित नियोजन इकाई द्वारा औपबंधिक मेधा सूची एवं ससमय अंतिम मेधा सूची जिले के एनआईसी के पोर्टल पर अपलोड कर दिया गया है। पांचवा है, यदि काउंसलिंग की प्रक्रिया में किसी नियोजन इकाई द्वारा अनियमितता बरती जाती है तो जिला शिक्षा पदाधिकारी का यह दायित्व होगा कि 24 घंटे के अंदर जिला पदाधिकारी को इस सूचना से अवगत कराते हुए काउंसलिंग रद्द करने की अनुशंसा करेगी तथा संबंधित नियोजन इकाई के विरुद्ध आवश्यक अनुशासनिक एवं दंडात्मक कार्रवाई हेतु सक्षम प्राधिकार को अनुशासित करेंगे। काउंसलिंग की प्रक्रिया में विभागीय अधिसूचना ज्ञापक जीरो इक्कीस दिनांक तीन सात दो हज़ार इक्कीस में उक्त के अतिरिक्त सभी प्रावधान यथावत रहेंगे। तो ये सारा अपडेट हमने आपको दिया दोस्तों। और भी कुछ अपडेट आएगा किसी जिले का तो वो भी हम अपडेट आपको अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से जरूर देंगे। तो कहीं जाने की आपको परेशानी नहीं है, घर बैठे ही सारी जानकारी हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपको मिल जाएगा। धन्यवाद दोस्तों।